दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं adult industry, adult video industry या पॉर्न इंडस्ट्री के बारे में। पूरी दुनिया में ये कैसे रेगुलेट की जाती है, कौन सी कंट्रीज में ये बैन है, क्यों बैन है, कहां पर इस चीज को देखना बहुत ही नॉर्मल है और कौन सी जगह पर, कौन सी कंट्री पर इसे देखने के लिए जेल तक हो जाती है। आइए मेरे साथ एक सफर में जहां पर हम बात करेंगे एडल्ट वीडियो इंडस्ट्री के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं कि ये कहां पर पूरे तरीके से बैन है। North Korea, China, Afghanistan, Iraq, Iran, Saudi Arabia, Cuba, ऐसी बहुत सारी जगह हैं। और देखो आप जितनी भी मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज हैं वहां पर ये मोस्टली कंप्लीटली बैन है। पाकिस्तान में भी ये बैन है। इसको देखने पर एक लाख का जुर्माना या एक साल की सजा भी हो सकती है। लेकिन पाकिस्तान में बैन होने के बावजूद भी सबसे ज्यादा लोग पॉर्न पाकिस्तान में देखते हैं, मतलब बहुत देखे देखते हैं लोग वीपीएन की मदद से और अलग-अलग टेक्निक लगा के। इस वीडियो को देखने वाले बहुत सारे लोग पाकिस्तान से भी शायद होंगे, तो वो कमेंट सेक्शन में आपको बता ही देंगे कि कितना उनके यहाँ देखा जाता है और किस तरीके से लोग वहां देखते हैं। मॉरल पुलिसिंग नहीं कर रहा हूं, लेकिन सारी जानकारी मैं आपको यहाँ देने वाला हूं। बात करते हैं नॉर्थ कोरिया की। आपको पता होगा नॉर्थ कोरिया में जो इंटरनेट है वो सिर्फ नाम का ही इंटरनेट है। वो सारे चीजें इतनी रेस्ट्रिक्टेड हैं कि किम जोंग उन के अलावा किसी के पास पावर नहीं है वहां पर पोर्नोग्राफिक कंटेंट देखने की। अगर कोई देखता हुआ पाया जाता है तो उसके लिए सख्त सजा है। वैसे तो इंटरनेट वहां पर बहुत सेंसर्ड है और इंटरनेट पर जो भी न्यूज पब्लिश होती है वो किम जोंग उन या उन्हीं के अधिकारियों के द्वारा पास होने के बाद ही पब्लिश होती है। फ्री जर्नलिज्म जैसी कोई भी चीज नॉर्थ कोरिया में नहीं है। वहां की तो पूरी जानकारी और खबर वगैरह पूरी दुनिया तक पहुंच भी नहीं पाती क्योंकि हेवीली सेंसर्ड कंट्री है। वहां का इंटरनेट भी ऐसा है कि एक एक चीज भाई सरकार के पास होके जाती है तब इंटरनेट पर पब्लिश होती है। तो ऐसे उसमें आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि एडल्ट वीडियोस और वो सारी वहां पर देखी जाती होंगी, लेकिन पकड़े गए तो इतनी भयंकर सजा है कि लोग उसे देखने के बारे में सोचते तक नहीं है। अब मैं बात करूं चाइना की, तो आपको the great firewall of China के बारे में पता होगा, गोल्डन शील्ड प्रोजेक्ट के बारे में पता होगा। वहां पर हेवीली सेंसर्ड इंटरनेट चलता है, लेकिन नॉर्थ कोरिया से थोड़ा कम सेंसर्ड है। वहां पर पहले तो वीपीएन इस्तेमाल करने की मनाही थी, लेकिन जो फॉरेनर्स वगैरह वहां जाते हैं उनको शायद थोड़ा परमिशन मिल जाती है। वहां के लोग अभी थोड़ा बहुत वीपीएन वगैरह इस्तेमाल कर लेते हैं और एडल्ट वीडियोस बैन हैं, लेकिन उसके बावजूद भी लोग देख लेते हैं किसी भी तरीके से वीपीएन लगाकर या चुप चुप के या ऐसी तरह की चीजें वहां होती है, मतलब चल जाती है। देखो मिडिल ईस्टर्न कंट्री जितनी भी हैं उनके रिलीजन ये कहता है कि उनके यहाँ पर उनका रिलीजन ये कहता है कि ऐसे कंटेंट को देखना सही नहीं है, गलत है। तो इसीलिए वो रिलीजियस आइडियोलॉजी के हिसाब से भी गलत मानते हैं और सरकार भी ये सोचती है कि भाई ये चीजें बैन होनी चाहिए। तो Middle Eastern country Iraq, Iran, Syria, Afghanistan, ये सारी कंट्रीज में तो कंप्लीटली बैन है। अब लोग कैसे देखते होंगे वीपीएन लगा के नहीं। टर्की में भी Facebook, विकिपीडिया और ये सारी चीजें भी बैन है, तो वहां पर वीपीएन इस्तेमाल करके वो लोग देख लेते हैं। लेकिन मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में मोस्टली आप देखोगे कि पोर्नोग्राफिक कंटेंट इतना फ्रीली नहीं देखा जा सकता, डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया जा सकता, ना ही बनाया जा सकता है।
तो ये जितने भी आर्टिस्ट आप देखते हो जो मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज से हैं, वो दरअसल दूसरी कंट्री में जाकर शूट करते हैं। और यहाँ से एक सवाल उठता है कि पॉर्न आती कहाँ से है? तो मैं आपको बता दूँ कि ये एडल्ट कंटेंट और पोर्नोग्राफिक कंटेंट सबसे ज्यादा अमेरिका से आता है। यूनाइटेड स्टेट्स में 24.9% जो पूरी दुनिया का पोर्नोग्राफिक कंटेंट है वो बनाया जाता है। 5% यूनाइटेड किंगडम में बनाया जाता है और बाकी सारे देश पाँच पाँच दो दो तीन तीन परसेंट कंट्रीब्यूट करते हैं। सो इसका मतलब है अमेरिका में सबसे ज्यादा पॉर्न बनती है। वो क्यों? क्योंकि वहाँ पर पोर्नोग्राफिक कंटेंट को फ्रीडम ऑफ स्पीच के दायरे में रखा गया है। मतलब आप अपने क्लोज उसमें रूम में कुछ भी देख रहे हो, कर रहे हो, वो पूरी वो, और जो एडल्ट है उनके कॉन्सेंट से वो पोर्नोग्राफिक कंटेंट बना भी सकता है। वहाँ तो डिस्ट्रीब्यूट भी किया जा सकता है भाई, अगर कोई इंसान एडल्ट है और वो चाहता है उसी इंडस्ट्री में काम करना तो वो कर सकता है। आपने देखा होगा अमेरिका की जितनी भी एडल्ट मॉडल्स हैं, एडल्ट एक्ट्रेसेस वगैरह हैं, वो ओपनली घूमती हैं और इस चीज़ को एडमिट करती हैं कि वो एडल्ट इंडस्ट्री का हिस्सा है, लोगों को एंटरटेन करती हैं, बट डिफरेंट वे में। सो वहां पर ये चीज़ लीगल है। यूनाइटेड किंगडम में भी बहुत इसके कानून हैं जो कि लोगों को अलाउ करते हैं इस तरह की चीज़ें करना या डिस्ट्रीब्यूट करना। अब हम बढ़ते हैं जापानीज एडल्ट वीडियो इंडस्ट्री पे, जिसको जाव कहा जाता है, Japanese adult video industry. Japanese जो पोर्नोग्राफिक कंटेंट होता है वो अलाउ नहीं है भाई, ऑब्सीन मटेरियल वहां आप बना नहीं सकते, डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते और देखने में भी काफ़ी उनमें मनाही वगैरह है। लेकिन एक आर्टिस्टिक तौर पर एक इंसान ने कोई पोर्ट्रेट वहां पर बनाई थी जो थोड़ी सी एडल्ट थी, तो सरकार ने उसके ऊपर 2 लाख 3 लाख का बैन वो लगा दिया था, फाइन लगा दिया था। तो उसने क्या किया, उसका कुछ हिस्सा ब्लर कर दिया और यहीं से लोगों को एक आइडिया मिल गया जापान में कि भाई वीडियो बन सकती है लेकिन कुछ एरिया आप चीजें, पर्टिकुलर चीजें आप ब्लर कर दीजिए। उससे क्या होगा कि वो पता ही नहीं है ब्लर करने के अंदर क्या है, तो वो थोड़ा सा उस कैटेगरी से हट जाएगी। खुद कोर्ट ने ही लोगों को ये आइडिया दे दिया, तो इससे फिर बूम उठा और जापानीज एडल्ट वीडियोस बहुत ज्यादा बनने लगी। इतनी ज्यादा बनने लगी कि उसके सीक्वल नंबर, उसके एक आइडेंटिफायर दे, दे दिया। जापान जापानीज की जितनी भी एडल्ट वीडियोस है ना, उस सब का एक आइडेंटिफायर है, एक यूनिक नंबर है जो मिलता है, जिससे ये आइडेंटिफाई किया जा सकता है कि वो एडल्ट वीडियो कौन से साल में बनी है, कौन से स्टूडियो द्वारा बनाई गई है और किसका कौन सा एपिसोड वगैरह है। ये सब वहां पर है और वहां पर वो चलती है। जापान में लोग ऑनलाइन से ज्यादा ऑफलाइन सीडीज वगैरह खरीद के ऐसी चीजें देखते हैं। तो ठीक है भाई, जापान में चलती है, लेकिन वो पर्टिकुलर चीजें, कुछ चीजें वहां पर ब्लर कर देते हैं और उसके बाद वो धड़ल्ले से चलती है। भारत में मैं बात करूं तो भारत में कंप्लीट बैन भी लग चुका है, लेकिन भारत उन कंट्रीज में आता है जहां पर पोर्नोग्राफिक कंटेंट रेस्ट्रिक्टेड की श्रेणी में आता है। मतलब यहां पर कंप्लीटली बैन नहीं है, लेकिन कुछ वेबसाइट्स हैं जो सरकार ने बैन कर रखी हैं। हमारे भारत के कानून के हिसाब से आप प्राइवेट में, प्राइवेसी में बैठकर कुछ भी देख सकते हैं, ये आपकी पूरी वो, वो है। लेकिन कुछ कैटेगरी ऐसी है पोर्नोग्राफिक जैसे जिसमें बच्चे इन्वॉल्व हैं या कोई फोर्स्ड है, वो चीजें आप कहीं भी नहीं देख सकते, ना डिस्ट्रीब्यूट कर सकते, ना बना सकते, ये क्राइम है।
हमारे यहाँ पर ऐसे कंटेंट को बनाना और डिस्ट्रीब्यूट करना गैरकानूनी है, लेकिन अगर अपने प्राइवेसी में आप किसी दूसरे कंट्री के बने हुए कंटेंट को देख रहे हो प्राइवेसी में, अकेले में, तो ये गैरकानूनी नहीं है। ऐसे बहुत सारे देश हैं जो सेम कानून को फॉलो करते हैं, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया, वहां पर भी सेम कानून कानून लागू होता है। अमेरिका का कानून हमसे बहुत अलग है, ये चीज़ है। बर्मा और ऐसी बहुत सारी कंट्रीज हैं जो इस चीज़ को कंप्लीटली बैन करने की कोशिश करती हैं, लेकिन वहाँ किसी तरीके से लोग देख लेते हैं और एक्सेस कर लेते हैं। फिलीपींस में भी बहुत सारे लोग इस इस कंटेंट को मतलब एक्सेस करते हैं। और मैं बात करूं रशिया की, तो रशिया के कानून थोड़े से इसके बारे में अनक्लियर हैं। वहां पर कुछ जगहों पर थोड़ा सा अलाउ कर रखा है, कुछ जगहों पर एकदम बैन है। तो रशिया में क्या है, इस चीज को बनाना और डिस्ट्रीब्यूट करना तो गैरकानूनी है ही। देखने के लिए अलग-अलग जगहों के अलग-अलग जैसे कानून है और कुछ भी क्लियर नहीं है। तो अब आपको पता चल गया होगा कि जितनी भी एडल्ट कंटेंट आप ज्यादातर देखते हो वो ज्यादातर अमेरिका के ही क्यों बने होते हैं, <laughs> ये अमेरिका ही इतना नोटी क्यों है, <laughs> इसके बारे में आपको जानकारी मिल गई होगी, क्योंकि वहां बहुत फ्रीडम है। देखो, इसमें एक कैटेगरी और होती है जो कि जापान कंट्रीब्यूट करता है, जिसे हेंटाई कहा जाता है, एरोटिक एनिमे कहा जाता है। तो वो जो इंडस्ट्री वो भी बहुत ज्यादा बढ़ रही है और वहां पर भी उन पर्टिकुलर चीजों को ब्लर कर दिया जाता है। लेकिन जापान बहुत ज्यादा आजकल पॉर्न पूरी दुनिया को प्रोवाइड कर रहा है। अब वो धीरे धीरे सेकंड नंबर पर आने वाला है यूके और यूनाइटेड स्टेट्स के बाद। तो ये मैंने आपको पूरी सिचुएशन बता दी पूरी इंडिया में कहां कैसे क्या रेस्ट्रिक्शन है। मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में तो ये बिल्कुल बंद है, रिलीजियस बेसिस पे कह लो या कुछ भी कह लो, लेकिन वहां लोग जो एक्सेस करने वाले लोग एक्सेस करते हैं। ईरान, इराक, सीरिया, यहाँ पर जो कानून है बहुत सख्त है, क्योंकि ये थोड़ा सा उनके रिलीजियस के ऊपर थोड़ा सा जुड़ जाता है, तो वहां पर अगर कोई पकड़ा जाता है तो उसको सजा वगैरह काफ़ी ज़्यादा होती है। भारत में ऐसी कोई मेजर सजाएं देखने को नहीं मिली हैं, लेकिन हाँ, अगर आप बनाकर डिस्ट्रीब्यूट करते हो फोर्सफुली, या देखो बच्चे जिस चीज़ में इन्वॉल्व हो एडल्ट उसमें, तो वो तो पूरी दुनिया में हर कंट्री में गैरकानूनी है। आपको मैंने आइडिया दे दिया यहाँ पर एडल्ट इंडस्ट्री पूरी दुनिया में कैसे काम करती है, कहाँ पर इस चीज़ को वाइडली एक्सेप्ट किया जाता है, कहाँ पर एक्सेप्ट नहीं किया जाता और कहाँ पर पार्शियली इसको बैन कर दिया जाता है। नॉर्थ कोरिया जैसी कंट्री में अगर आप इस चीज़ पकड़े गए देखते हुए तो आप पूरी ज़िंदगी रिग्रेट करेंगे, लेकिन अमेरिका में पकड़े गए तो या आप उसमें काम भी करते हो तो आपको तो भाई राजा समझा जाएगा, भाई ये राजा तुम तो बढ़िया हो। तो ये दुनिया एक है लेकिन कानून बहुत अलग अलग है, सबकी मान्यताएं अलग अलग हैं और इसी हिसाब से एडल्ट इंडस्ट्री पूरी दुनिया में चलती है, चल रही है। और इंटरनेट पे तो ऐसा कहा जाता है कि हर चौथा पेज पोर्नोग्राफिक कंटेंट का है और ये चीज़ अभी भी बदली नहीं है, बहुत पॉर्न है इस पूरे इंटरनेट पर। लेकिन ये लिमिट में ही कंज्यूम करना अच्छा होता है। अगर इसे ज़रूरत से ज़्यादा कंज्यूम करोगे तो आपकी ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी, इन सेंस कि आप दूसरी चीज़ों में ध्यान नहीं दे पाओगे और यहीं पड़े रह जाओगे। इसको देखने से, सारे दिन पड़े रह के इसको देखने से किसी का भी उद्धार नहीं हुआ और आप ज़िंदगी के बहुमूल्य समय को शायद ख़राब कर रहे हैं।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.